बड़ी खबर के साथ करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कल गोहाना में बीजेपी की जन आशीर्वाद रैली को संबोधित करेंगे। PM मोदी की रैली को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम है। 1500 से ज्यादा पुलिसकर्मी PM मोदी के कार्यक्रम को लेकर तैनात किए गए हैं। तो हरियाणा चुनाव से जुड़ी ये बड़ी जानकारी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरियाणा के रण में उतर आए हैं और गोहाना में कल जन आशीर्वाद रैली को संबोधित करेंगे, जिसको लेकर सुरक्षा के भी तमाम इंतजाम किए गए हैं। सो ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, रैली को लेकर सुरक्षा व्यवस्था सख्त है। कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोहाना में ये बड़ी रैली करने वाले हैं, जिसमें सात जिलों की पुलिस की तैनाती की गई है। सशस्त्र बल, रिजर्व पुलिस फोर्स की तैनाती है, यानी कि 1500 से अधिक पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। कल गोहाना में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ये बड़ी रैली होने जा रही है। सो बीजेपी का क्योंकि धुआंधार चुनाव प्रचार जारी है और 10 सालों के काम जो बीजेपी ने किए हैं, जो सरकार ने किए हैं, उसका लेखा जोखा कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी रखेंगे। जो संकल्प पत्र बीजेपी की तरफ से जारी किया गया है जनता के लिए, उसको भी, उसके बारे में भी जानकारी देंगे। सो कल गोहाना में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये बड़ी रैली करने वाले हैं। कल गोहाना में ये पूरी रैली होगी, जिसकी तैयारियां जोरों शोरों से चल रही हैं। इसी पर और ज्यादा जानकारी देने के लिए चंडीगढ़ से हमारे साथ चंद्रशेखर धरनी जुड़ गए हैं। धरनी जी, क्या जानकारी है कल, क्योंकि ये बड़ी रैली होने जा रही है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरियाणा के रण में उतर आए हैं, बड़ी रैली है, किस तरह के इंतजाम वहां पर किए गए हैं और प्रधानमंत्री के साथ साथ कल कौन मौजूद रहेगा?
देखिए, जिस प्रकार से चुनावी माहौल पूरा गर्मा चुका है इस वक्त, क्योंकि 5 अक्टूबर को हरियाणा के अंदर मतदान है, 8 अक्टूबर को मतगणना है और हरियाणा की जो भी सरकार बननी है उसका गठन किया जाना है। इसको लेकर देश के प्रधानमंत्री गोहाना में आने जा रहे हैं, जन आशीर्वाद के नाम से रैली करने जा रहे हैं और ये रैली जो है गोहाना के अंदर होगी। इस रैली में अगर देखा जाए तो राजनीतिक समीकरणों का आंकलन करना बहुत जरूरी है। गोहाना में रैली प्रधानमंत्री जब करेंगे, नरेंद्र मोदी करेंगे, तो 22 विधानसभा के जो उम्मीदवार हैं वहां पर मौजूद रहेंगे, मंच पर रहेंगे। और इसके अलावा अगर आप देखें तो ये जाट बहुल्य क्षेत्र कहलाता है और जाट बहुल्य क्षेत्र के अलावा रोहतक से सटा हुआ है। अगर देखा जाए तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा का गढ़ कहा जाता है रोहतक और गोहाना, सोनीपत, बहादुरगढ़, तो यहाँ पर अगर देश के प्रधानमंत्री रैली करने आ रहे हैं तो उसके राजनीतिक मायने बहुत हैं।
हम्म।
राजनीतिक मायनों में सबसे अहम ये है कि एक तरह से इस एरिए में सेंधमारी का जो काम है बीजेपी अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के माध्यम से कर रही है। और गोहाना में अगर कहा जाए जो कैंडिडेट हैं डॉक्टर अरविंद शर्मा, वो बीजेपी के सांसद भी रहे हैं रोहतक से, और उनके चुनाव प्रचार के अलावा 22 कुल मिलाकर जो प्रत्याशी हैं, उम्मीदवार हैं, उनके पक्ष में कहा जाए, वो क्योंकि वो लोग मंच पर होंगे, प्रधानमंत्री उनको वोट देने की अपील करेंगे और पूरे हरियाणा में एक तरह से कहा जाए इसका मैसेज जाता है।
हम्म। हम्म।
प्रधानमंत्री पहले भी हरियाणा में आ चुके हैं, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आ चुके हैं। प्रधानमंत्री की रैली हो तो सुरक्षा के प्रबंध पुख्ता रखना निसंदेह प्रशासन के लिए एक व्यवस्था का हिस्सा रहता है। यहाँ पर कड़े सुरक्षा प्रबंध रखे गए हैं। जैसा कि पुलिस के आला अधिकारी वहाँ पर अगर देखा जाए तो आईजी और एडीजीपी लेवल के अधिकारी इस वक्त भी जो रैली जहाँ पर होनी है वहाँ पर विजिट कर रहे हैं, सुरक्षा के पुख्ता प्रबंधों की जांच कर रहे हैं ताकि रैली बिल्कुल शांतिप्रिय ढंग से हो सके। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है गोहाना में जब रैली करेंगे तो निसंदेह उसका लाभ बीजेपी को कहीं ना कहीं मिलता नजर आएगा। गोहाना सोनीपत से भी सटा हुआ है, 40 किलोमीटर है, रोहतक से भी 40 किलोमीटर है और पानीपत से भी 40 किलोमीटर है। तो कहीं ना कहीं जो ऐसे क्षेत्र का चयन बीजेपी ने रैलियों के लिए बड़े नेताओं की जब किया है तो बीजेपी राजनीतिक मकसद पूरा करने के लिए जो कदम उठाने हैं उनमें कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही।
हम्म।
और बड़े नेता जितने भी हैं बीजेपी के, वो हरियाणा का पूरा कहा जाए अलग-अलग कोनों में लगातार घूम रहे हैं।
बिल्कुल, और देखिए दर्शन जी, चुनौतियां भी ज्यादा हैं क्योंकि कांग्रेस को जिस तरह से लोकसभा में समर्थन मिला, कांग्रेस की सीटें ज्यादा हुई, उसके बाद से कांग्रेस का कॉन्फिडेंस भी हाई है।
पूर्व मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल लगातार फील्ड में हैं।
और जब कांग्रेस ने गारंटी पत्र जारी किया था, उस गारंटी पत्र के बाद से ही बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया जिसमें तमाम वादे बीजेपी ने भी अपने मैनिफेस्टो में किए हैं। तो कहीं ना कहीं चुनौतियां ज्यादा हैं और कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कैसे उन गारंटियों को जन जन तक पहुंचाने का काम करेंगे?
बिल्कुल, देखिए प्रधानमंत्री के द्वारा जो बीजेपी का एक तरह से कहा जाए चुनावी घोषणा पत्र के प्रमुख बिंदु हैं, उन बिंदुओं को जनता के बीच में सार्वजनिक रूप से एक बार फिर बताया जाएगा।
हम्म। हम्म।
और उसके अलावा जब देश के प्रधानमंत्री कोई बात करते हैं और किसी बात की गारंटी लेते हैं, बात उनकी बात ही गारंटी होती है, तो ऐसे एरिया में आकर जो जाट बाहुल्य के क्षेत्र कहलाता हो और बीजेपी के समावेश से कहीं ना कहीं दूर हो, प्रधानमंत्री जो बातें कहेंगे उसका बीजेपी को कहीं ना कहीं लाभ मिलता नजर आएगा। और बीजेपी इसीलिए अगर कहा जाए गोहाना, सोनीपत, पानीपत, रोहतक, बहादुरगढ़ और इसके अलावा उचाना, जींद तक का जो एरिया है उसमें बीजेपी की जो कैंडिडेट्स की स्थिति और सुधार हो और मजबूत हो, उसके लिए देश के प्रधानमंत्री को यहाँ पर बुलाया गया है।
हम्म। हम्म।
जी।